ओके, तो देखिए सरफेस एनर्जी क्या है। Surface energy is defined as, uh, it is the energy due to surface area, surface tension only. <clears throat> जैसे हमने देखा था सरफेस टेंशन में कि जो ये मॉलिक्यूल्स हैं सरफेस पे, ये टेंशन में है, सर्फ इन पे एक नेट फोर्स लग रहा है। तो अगर मैं मान लीजिए ये सरफेस है, इसको मैं थोड़ा सा <clears throat> इंक्रीज करता हूँ, बढ़ाता हूँ, तो मुझे एक काम करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। तो ये जो वर्क मैं करूँगा इस सरफेस पे, वो एक सरफेस एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। तो सरफेस एनर्जी वही है। सरफेस टेंशन देखिए, सरफेस टेंशन को हमने डिफाइन किया था फोर्स पर यूनिट लेंथ। अगर मैं इसको एनर्जी के टर्म्स में डिफाइन करूं तो it is the energy of the liquid surface per unit area. It is the energy per unit area. Okay, तो अगर देखिए मैं वर्क डन कैलकुलेट करूँ, work done W is equal to T into two pi R. Force क्या लगा है मेरा, फोर्स टी तो सरफेस टेंशन है, टू पाई आर लेंथ है, उस पर फोर्स लग रहा है, उसको मैं डी आर लेंथ से कर रहा हूँ, तो एफ इंटू डी आर मिल गया, area pi square D A D A. ठीक है, तो यहाँ से आप एनर्जी निकाल सकते हैं। तो work done is nothing but the energy. तो हम सरफेस टेंशन को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Surface tension is a force per unit length और सरफेस एनर्जी पर यूनिट एरिया। तो अगर आपको सरफेस टेंशन दिया हुआ है और वो एरिया दिया हुआ है जिसपे कि वो सरफेस फोर्सेस लग रहा है, तो सीधा सा आप सरफेस टेंशन को, सरफेस टेंशन को उस एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको सरफेस एनर्जी मिल जाएगी। Surface energy will get. Okay, acting in the plane of interface between the plane of liquid and any other substance. Yeah, it is very important कि ये इंटरफेस पे ही लगता है, दो इंटरफेस रहेगा तो उस पर ही सरफेस टेंशन लगता है, वहीं पे सरफेस एनर्जी होती है। It also is the extra energy that the molecules at the interface have compared to the molecules in the interior. Yes, interior में जो मॉलिक्यूल है इन पे एनर्जी कम है। क्यों कम है? क्योंकि इन पे जो फोर्स है, नेट फोर्स जीरो है। सरफेस पे जो फोर्सेस है उसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं उनमें फोर्सेस लग रहे हैं, इसके लिए उनकी एनर्जी ज़्यादा है। So I hope surface energy का कंसेप्ट भी क्लियर है। <clears throat> ड्रॉप्स एंड बबल्स देखते हैं। अ, ये देखिए, जब कोई ड्रॉप है एक स्फेरिकल शेप लेती है, कोई भी ड्रॉप जब स्फेरिकल शेप लेती है तो उसके अंदर का जो प्रेशर है पी आई, वो बाहर के प्रेशर से बड़ा होता है। हमेशा याद रखिए जो कॉन्वेक्स साइड का प्रेशर है वो थोड़ा हमेशा बाहर से कॉनकेव साइड से बिगर होता है। और कितने से बिगर होता है? Bigger by two T by R. T is the surface tension, R is the radius.
अगर मैं एक बबल का बात करूं तो बबल में देखिए दो इंटरफेस होते हैं, यहाँ पे भी एयर है और ये बीच वाला लिक्विड है और इधर भी एयर है, तो दो इंटरफेसेस हो गए। तो एक इसमें जो प्रेशर ड्रॉप आएगा दो बार हो जाएगा। कैसे दो बार होगा? यहाँ का प्रेशर अगर मैं पी नॉट मान लूँ, यहाँ पे पी वन मान लूँ, तो पी वन बड़ा होगा माइनस पी नॉट कितने से, टू टी बाई आर से। मेरा पी आई <clears throat> फिर पी वन से बड़ा होगा, पी वन जो कि यहाँ पे प्रेशर है, तो P I minus P one I again write it as two T by R. इसको मैं थोड़ा ऐड करूँगा, P I minus P one, ये पी वन है, ये कट जाएगा, P I minus P naught मेरा फोर टी बाई आर आ जाएगा। तो अगर दो इंटरफेसेस हैं, हमेशा याद रखिए दो इंटरफेसेस हैं तो जो प्रेशर डिफरेंस होता है बाहर और अंदर, that is four T by R. अगर एक ही इंटरफेस है, जैसे कि ये लिक्विड ड्रॉप देखिए, यहाँ पूरा लिक्विड है, बाहर एयर है, केवल एक ही इंटरफेस है, <clears throat> तो आपका जो प्रेशर ड्रॉप होगा that will be two T by R. Okay, अच्छा, I think it is the derivation, कैसे ये टू टी बाई आर आया है। तो ओके, बेसिकली, अ, मैंने ये सरफेस एरिया चेंज करने, चेंज इन सरफेस एरिया, अगर मान माना पहले की रेडियस मेरी आर थी तो ना मैंने डी आर से उसका रेडियस बढ़ा दिया, आर प्लस डी आर कर दिया, ठीक है। तो इसको बढ़ाने में <clears throat> surface tension के अगेंस्ट जो काम करना पड़ेगा that will be T into four pi R plus D R square minus T into four pi R square. Change in surface area नहीं होगा, sorry, it will be change in surface energy. Energy मैं बोला आपको एनर्जी, सरफेस एनर्जी क्या है, surface tension into the area. तो यहाँ देखिए वही लिखा सरफेस टेंशन, बाद वाला एरिया इतना है फोर पाई आर स्क्वायर मतलब R plus D R square. पहले कितनी एनर्जी थी, T into four pi R square. इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा T into eight pi R D R. ये आपका जो फोर पाई आर स्क्वायर है, फोर पाई स्क्वायर कैंसिल हो गया, four pi D R square, D R बहुत ही स्मॉल है, इसका स्क्वायर करेंगे और स्मॉल होगा, तो we will put it as zero. तो ये एक्सप्रेशन आएगा। अच्छा, ये जो एनर्जी बढ़ गई ये क्यों बढ़ी, क्योंकि इसका अंदर का जो प्रेशर है वो ज़्यादा है और उसने प्रेशर ने वर्क किया है। तो वो क्या वर्क है, P I minus P naught. P naught क्या है, बाहर का प्रेशर है, अंदर का प्रेशर पी आई।
सरफेस एरिया स्फीयर का four pi r square into d r, ये मेरा ये फोर्स हो गया, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट ये मेरा, अ, वर्क डन हो गया। वर्क डन वो इक्वल टू एनर्जी के होगा, वही मैंने यहाँ पे इक्वेट किया तो ये मेरा आ गया। ये देखिए, ये टू इंटरफेस वाला सिस्टम <clears throat> हमने डिस्कस किया कि अगर दो इंटरफेस आ गए, जैसे कि यहाँ पे आए गए थे दो इंटरफेस हैं, यहाँ पे भी अंदर भी एयर है बाहर भी एयर है, बीच में लिक्विड है, तो दो इंटरफेस हैं तो फोर्टी बाई आर हो जाएगा। ओके, ये, आ, ये प्रिंसिपल का यूज़ हम लोग कैपिलरी एक्शन या कैपिलरी इफेक्ट को डिस्क्राइब करने में करेंगे। अच्छा, अब देखते हैं wetting of solid surface by a liquid. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमने देखा जनरली, अ, जो वाटर होता है ग्लास को वेट करता है, बट मरकरी है शायद वो ग्लास को वेट नहीं करती है। तो इनका भी रीज़न, वेटिंग या नॉन वेटिंग का रीज़न भी सरफेस टेंशन ही होता है, या मैं कहूँ कोहेसिव फोर्सेस या एडहेसिव फोर्सेस होता है। जो फोर्सेस स्ट्रांग रहेगा तो, अ, उसी के हिसाब से डिसाइड होगा कि भैया वो फ्लूइड किसी, अ, सरफेस को वेट करेगा या नहीं करेगा। सिंपली देखिए, अगर कोहेशन फोर्सेस मेरे एडहेशन फोर्सेस से बड़े हैं, theta is less than 90, okay theta मैं पहले देखता हूँ थीटा क्या है। Theta is nothing but the angle between the, uh, tangent at the surface and the solid inside the liquid. याद रखिए, सॉलिड जो मैं सॉलिड बोल रहा हूँ वो इनसाइड द लिक्विड है, मैं बाहर ऐसा नहीं खींच रहा हूँ, ये मैंने अंदर की ओर, ये बात ध्यान रखिए, अंदर की ओर ही आपको इनसाइड द लिक्विड ही आपको लाइन खींचनी है, उसी से आप ये थीटा कैलकुलेट करेंगे। कोई भी देखिए ऐसे है, इसका सरफेस ऐसे बनेगा लिक्विड का, तो ये जो यहाँ पे आप टेंजेंट खींचेंगे ये, और इनसाइड द लिक्विड यहाँ से आपको थीटा ये एंटी क्लॉकवाइज थीटा मेजर करना रहेगा। अगर ये यहाँ, यहाँ से थीटा मेजर करोगे तो आपका <coughs> आंसर गलत हो जाएगा। ये थीटा लेस देन 90 है, थीटा लेस देन 90 है तो ये मेरा वेट कर रहा है, देखिए सरफेस को वेट कर रहा है। ये थीटा ग्रेटर देन 90 है क्योंकि शेप ऐसा है, टेंजेंट ये ऐसी बनेगी और ये इनसाइड लिक्विड ये लाइन ऐसी है, तो इससे मैं एक थीटा करूँगा तो ये थीटा इज, uh, ग्रेटर देन 90। तो यहाँ पे वही लिखा, थीटा को कॉन्टैक्ट एंगल बोलते हैं, by the way this theta is called as contact angle. तो थीटा अगर लेस देन 90 है तो ये सरफेस <clears throat> को वेट करेगा, थीटा अगर ग्रेटर देन 90 है तो सरफेस को वेट नहीं करेगा। उसका सिंपल सा रीजन है, देखिए अगर लिक्विड वाटर है और यहाँ पे जो ग्लास के <clears throat> मॉलिक्यूल हैं इनके बीच में जो फोर्सेस हैं वो अगर लिक्विड और लिक्विड के बीच जो फोर्सेस हैं उनसे स्ट्रॉन्ग रहेंगे तो ये जाके चिपक जाएगा इस SURFACE से। वहीं MERCURY के केस में अगर जो MERCURY के बीच में जो ये फोर्सेस बन रहे हैं इंटरमोलिकुलर, इनको बोलेंगे कोहेसिव फोर्सेस, ये अगर सॉलिड से, सॉलिड जो सॉलिड मॉलिक्यूल है इनसे अगर, अ, ज़्यादा है तो ये आपस में ही रहेगा, सॉलिड में ये चिपकेगा नहीं, ये सॉलिड को वेट नहीं करेगा। देखिए वहाँ पे वही लिखा हुआ है, cohesion forces less than adhesion forces, ये वेटिंग के लिए कंडीशन है। सिंपल है, I think it is simple to understand. Wetting will be there, इधर वेटिंग नहीं होगा, नो वेटिंग, क्योंकि मेरा कोहेशन फोर्सेस मतलब जो लिक्विड के लिक्विड लिक्विड मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्सेस हैं वो ज़्यादा हैं, तो वो आपस में बाइंडेड रहेंगे, वो छोड़ के, अ, ग्लास की तरफ या सॉलिड SURFACE तरफ नहीं जाएंगे। <coughs> Okay, so I think it is also, या इसको ठीक है, it is easy to understand actually. अच्छा, अभी तक हमने जो बात किया SURFACE TENSION बोले तो एक ही मैं एक ही एक ही टी लिख रहा हूँ, टी टी टी, मतलब ठीक है, मैंने बोला कि SURFACE TENSION हमेशा इंटरफेस पे लगता है, जैसे कि यहाँ पे भी इंटरफेस पे लग रहा है, लिक्विड और ये एयर है, ये लिक्विड है। तो SURFACE TENSION भी थोड़ा देखिए अलग-अलग टाइप के हो जाते हैं, इतनी इंटरफेस है। जैसे देखिए यहाँ पे ये मेरी एक लिक्विड ड्रॉप है, तो SURFACE TENSION अभी मैंने क्या बोला, SURFACE TENSION is nothing but the adhesive and the cohesive forces. तो यहाँ पे, यहाँ पे जो मेरा मॉलिक्यूल है, यहाँ पे जो पार्टिकल है, उस पे देखिए सॉलिड के पार्टिकल उस पे एक फोर्स लगा रहे होंगे, तो एक फोर्स ये एस एस ए हो गया, सॉलिड और सॉलिड, एस एस ए मतलब सॉलिड और एयर का इंटरफेस, ये बाहर तो एयर ही है, तो सॉलिड और एयर के बीच में जो फोर्स लग रहा है that is solid air, उसके कारण जो SURFACE TENSION है एस एस ए। इधर जो फोर्सेस है लिक्विड एयर, लिक्विड यहाँ पे है, बाहर एयर है, तो एक लिक्विड एयर, ठीक है। अंदर इधर देखिए ये सॉलिड है और लिक्विड, तो ये लिक्विड और सॉलिड, तो ये तीन टाइप के फोर्स हैं क्योंकि तीन टाइप के इंटरफेसेस हैं। तो ये तीन टाइप के मॉलिक्यूल हैं, एक एयर हो गया, एक लिक्विड हो गया और एक सॉलिड हो गया। तो ये तीनों में ही फोर्सेस लगेंगे आपस में, और जो फोर्स ज़्यादा होगा वही डिसाइड करेगा कि वो जो ड्रॉप है वो SURFACE को, सॉलिड को वेट करेगा या नहीं करेगा। तो बेसिकली वेटिंग के लिए क्या है, देखिए एस एस एल मतलब सॉलिड और लिक्विड के बीच में जो फोर्सेस हैं मॉलिक्यूल, सॉलिड और लिक्विड, वो ज़्यादा हो जाएँगे लिक्विड और एयर के, तो जाके सॉलिड पे बैठेगा, चिपकेगा सॉलिड से। अगर ये कम रहेगा लिक्विड और एयर वाले से, अब देखो यहाँ पे जो लिक्विड पार्टिकल है इसका अगर सॉलिड से फोर्स ज़्यादा हो गया तो जाके इस पे चिपक जाएगा। इसका जो एक इस पे एक फोर्स लग रहा होगा यहाँ से, इसको एक खींच रहा है, एक फोर्स इसको एयर वाले से भी लग रहा है, इसको भी एक खींच रहा है, तो ये अगर खींचने वाला ज़्यादा हो जाएगा तो ये SURFACE को वेट कर देगा। That is very simple to understand. अच्छा, ये पार्टिकल इक्विलिब्रियम में है तो इसका हम लोग, अ, फोर्स बैलेंस भी बना सकते हैं। एस एस ए, अगर ये थीटा है, या यहाँ देखिए इसमें लिखते हैं S S L plus S L A cos theta, इसका जो एक कंपोनेंट इधर की ओर S L A cos theta आ जाएगा plus S S L should be equal to S S A. I think यहाँ पे वही लिखा हुआ है। ओके, तो I hope यहाँ तक तो समझ में आया रहेगा। अभी हमारा जो लास्ट फाइनल टॉपिक है that is capillary rise. Okay, capillary rise को हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करते हैं। तब तक के लिए बाय।